तो भाई वहां पे कोई कितना भी अपने दिमाग से खेले, लेकिन Bigg Boss Bigg Boss है। Bigg Boss ने दो बड़ी चीजें आज के एपिसोड में की। एक मतलब Rubina और जास्मिन में तिल्ली डाल दी और बड़ा झगड़ा लगा दिया है, और दूसरी इसके बाद तुरंत की एक बड़ी चीज यानी कि rubina dilaik को वहां पे कैप्टन बना दिया है। भाई हर एक चीज में डिटेल में बात करते हैं। मैं हूं मंदार और आप देख रहे हैं act Riders. बात की जाए तो भाई आज के एपिसोड की जो शुरुआत होती है वो होती है वहां पे निकी और अली गोनी के झगड़े पर, जहां पर निकी तंबोली ने एक टास्क किया था जिसमें वो डक के साथ थी और इनको कॉर्नर करने की कोशिश की कैशमीरा ने, वहां पे आर्शी खान ने, और ये टास्क में वहां पे एक गंदा वर्ड इस्तेमाल किया था राखी सावंत ने, और इस पर बहुत सारे लोग हंसे थे, इसमें एक अली भी थे। तो ये चीज़ वहाँ पे Weekend Ka Vaar में निकली थी, ये कल के एपिसोड में हमने देखा। और इस पर निकी का ये कहना था कि अली गोनी जो है ये मेरे पे हंस रहे थे, लेकिन अली गोनी, मैं आपको साफ-साफ मेरा नज़रिया बताना चाहता हूँ कि अली गोनी निकी तंबोली पे नहीं हंसे थे और वो बहुत ही अच्छी तरीके से वहाँ पे निकी तंबोली को बता भी रहे थे कि अल्लाह कसम, I swear on my God, इस तरीके से वो बोल रहे थे कि भाई ये जो आप सोच रहे ये गलत सोच रहे, लेकिन निकी तंबोली वहाँ पे मानने के लिए तैयार नहीं थे और बार बार एक ही वर्ड बोल रहे थे कि चीखने चिल्लाने से कुछ नहीं होता। लेकिन अली गोनी वहाँ पे सही थे और अली गोनी और बाकी सभी जो लोग हैं वो अलग ही चीज़ पर वहाँ पर हंस रहे थे। निकी तंबोली इतनी ज़्यादा नाराज़ होने की वहाँ पे वजह क्या थी ये मुझे अभी भी पता नहीं चल चुका है, लेकिन अगर आपको कुछ पता चला तो भाई आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख देना। ये इस एपिसोड का इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं था, इंपॉर्टेंट टॉपिक जो था वो वहाँ पे अलग है, Rubina और जास्मिन का है। बात की जाए भाई उसके बाद वो वैक्सिंग वाला फनी वाला टास्क था, वो तो एंजॉय करने वाला था, उसमें कुछ डिकोड करने वाला है नहीं। उसके बाद में वहाँ पे फुटेज का टास्क था, फुटेज और बोरिंग, किसको फुटेज अच्छा मिलता है, कौन एंटरटेन है कौन बोरिंग है। तो यहाँ पे बहुतांश लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने वहाँ पे अभिनव को बोरिंग बताया। हालांकि अभिनव जो है, अभिनव एक इस तरीके के बंदे हैं जो किसी के, जो अगर किसी का झगड़ा चल रहा हो या फिर किसी की अच्छी बातें चल रही है तो वो बीच में आते ही नहीं और इस वजह से वो दिखते ही नहीं, और इस वजह से वहाँ पे इनको उतने ज़्यादा लोग भी वहाँ पे उतनी तादाद में वोटिंग भी नहीं होती अगर Rubina के साथ ये Nomination में आ जाते हैं तो। तो यहाँ पे इन्होंने अगर ये किसी के बीच में टांग नहीं अड़ाते तो भाई इन्होंने खुद से कुछ अलग एंटरटेनमेंट करनी चाहिए, जैसे हमें आज के एपिसोड के एंड में देखने मिला। इस तरीके की अगर ये एंटरटेनमेंट करते हैं तो भाई ये देखने में बहुत दिलचस्पी होगी और अभिनव शुक्ला उभर के सामने आ सकते हैं, इस तरीके से मेरा कहना है। भाई आपको क्या लगता है अभिनव शुक्ला पर, आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिख देना। अब भाई आते हैं इंपॉर्टेंट टॉपिक पे, और वो टॉपिक मतलब कॉलर ऑफ द वीक. भाई क्या था वो? सबसे पहले कॉलर ऑफ द वीक ने जो क्वेश्चन पूछा, आप क्या उतना ही ट्रस्ट करते हो जितना आप पहले करती थी, यानी कि ये जो सवाल था ये कॉलर ऑफ द वीक ने सीधे Rubina से पूछा कि Rubina क्या आप वहां पे जास्मिन पर उतना ही ट्रस्ट करती हो जितने आप पहले करती थी? तो इस तरीके का सवाल था। अब ये सवाल भाई सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि कॉलर ऑफ द वीक जो आते हैं सवाल पूछते हैं तो Bigg Boss इनको चुनते हैं कि भाई किसको क्या सवाल करना है, और बाकी ये चीज़ें सब फेक होती है भाई, या फिर आ, इनको बोला जाता है कि मैं राजस्थान के इस गांव से हूँ, मैं बिहार के इस गांव से हूँ, मैं महाराष्ट्र के इस गांव से हूँ। मुझे तो नहीं लगता भाई, क्योंकि कहाँ पर कॉलर ऑफ द वीक को कॉल करने का वहाँ पे मौका मिलता है, किसको मिलता है, कहाँ ये इवेंट होता है, क्या सच में वहाँ पे एमपीएल के थ्रू या फिर वूट के थ्रू इसको बोला जाता है? क्या किसी को यहाँ पे मौका मिला है? अगर मौका मिला है तो भाई कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख देना कि हाँ भाई मुझे मौका मिला था, ज़रूर लिख देना। तो ये सब बना बनाया होता है और इनको वहाँ पे कॉलर ऑफ द वीक चुना जाता है। और अब मैं आपको बताना चाहूंगा कि कॉलर ऑफ द वीक ने जास्मिन को यह सवाल नहीं पूछा कि जास्मिन क्या आप Rubina पर उतना ही ट्रस्ट करती हो, ये सवाल जास्मिन को नहीं पूछा, पूछा Rubina को, क्योंकि पता था कि Rubina कुछ ना कुछ अलग आंसर देगी और छोटी सी चीज पे जास्मिन भड़क उठेगी। ठीक इसी तरीके से हुआ वहां पे, जास्मिन बहुत भड़क उठी और जास्मिन ने कहा कि आप मुझ मुझसे ट्रस्ट ट्रस्ट नहीं करती तो भाई आप जो है आप मेरे साथ दोस्ती ना करें। और Rubina का ये कहना था कि I like हर, लेकिन मैं उन पर उतना ट्रस्ट नहीं करती। तो यहाँ पे सिंपल सी बात है वहाँ पे कि अगर आपको दोस्ती करनी है और आप ट्रस्ट नहीं करती तो उस दोस्ती जो है वो किस काम की। इसी बात पर वहाँ पर राहुल वैद्य ने भी यही बात इन दोनों को समझाई। लेकिन Rubina जो है, सॉरी अभिनव जो है, अभिनव का एक ही कहना था कि आप जो है आप वहाँ पे धीरे से बात करें, एक दूसरे की जो बातें है वो सुन के ले और अकेले में बात करें। इस तरीके से वहाँ पे रूबी अभिनव का वहाँ पे Rubina और जास्मिन को कहना था। लेकिन ये उसके बाद जो है बात ये बहुत ज़्यादा बढ़ गई। अब इसमें यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताना चाहता हूँ जो आपको नोटिस करनी चाहिए, जहाँ पर जो Salman Khan एक कॉलर ऑफ द वीक का जैसे ही कॉल हो जाता है तो उसके बाद Salmankhan इनको बोलते हैं कि कॉलर ऑफ द वीक ने आपको क्या कहा है, इन सारी चीज़ों पर आप गौर कीजिए, ये बात बोलते हैं। और उसके बाद में बोलते हैं कि मैं अभी आया और स्क्रीन ऑफ कर देते। इसका मतलब भाई आप इन चीज़ों पे गौर करें, आप झगड़ा करें, तब तक मैं आ जाता हूं। यानी कि Bigg Boss को इन दोनों में झगड़ा ही लगाना था और इसके झगड़े के लिए वहां पे टाइम दिया गया। अब भाई बहुत सारे इंटेलिजेंट लोग आएंगे कमेंट सेक्शन में पूछेंगे कि भाई इसका मतलब क्या है, फिर शो के बाद भी ये अगर झगड़ा करना होता तो शो के बाद में भी कर सकते थे। मैं आपको बताना चाहता हूं कि टॉपिक जितना गर्म होता है उतना ज़्यादा झगड़ा होता है। अब अगर मुझे बहुत गुस्सा है तो मैं गुस्से में बहुत सारी चीज़ें बोल दूंगा, लेकिन जब गुस्सा ठंडा हो जाए तो भाई उस गुस्से का कुछ काम ही नहीं, तो फिर मैं वो चीज़ें नहीं बोलूंगा जो मैंने गुस्से में बोली है। तो वहाँ पे दोनों का दिमाग वहाँ पे गर्म हो चुका था उस सवाल से, और इसी गर्म दिमाग को वहाँ पे Salmankhan ने एक चांस दिया झगड़ा करने का और बोला कि आप इस पे गौर करो और मैं अभी आता हूँ। और इसके बाद इनका ये बड़ा झगड़ा हुआ है जो Bigg Boss चाहते थे और जो Bigg Boss ने कॉलर ऑफ द वीक को ये क्वेश्चन बोलने के लिए वहां पे बोल दिया था। जी हाँ, ये मेरा ऑब्जर्वेशन है भाई, आपका क्या है कमेंट सेक्शन में जरूर लिख देना। तो भाई यहाँ पे इन दोनों की दोस्ती तो टूट चुकी है और ये एक दूसरे के खिलाफ वहाँ पे लड़ते हुए आपको देखने मिलेगा। अब बात की जाए तो अगला जो आता है अली के कैप्टनसी के ऊपर ये आता है कि भाई अली जो है, अली को आपने कैप्टन बनाया, मनु ने बनाया, अभिनव ने बनाया, और हर कोई वहाँ पे कैप्टन को जाके ये बोलता है कि मुझे आप इम्यून करो कैप्टन होने के बाद, कैप्टन सी आने के बाद। अब भाई कैप्टन को वहाँ पे आ, मतलब ये तो जाहिर सी बात है, चलो सलमान की बात हमने मान भी ली कि कोई कैप्टन बनने के लिए वहाँ पे डेस्परेट क्यों नहीं है। अब बाकी लोग वहाँ पे डेस्परेशन से खेल रहे थे लेकिन वो कंटेंडर नहीं बन पाए। अब कंटेंडर नहीं बन पाए तो भाई जो कंटेंडर है उनसे वो कुछ ना कुछ डील तो करेंगे ही ना, सिंपल सी बात है। तो salman khan का ये पॉइंट मुझे वैलिड नहीं लगा कि आप क्यों उनसे जाके ये बोल रहे थे कि मुझे सेव करो, इसे सेव करो, उसे सेव करो। ये बात वहाँ पे सही थी हर किसी की कि भाई अगर तू कैप्टन बनेगा मैं तुझे कैप्टन बनने के लिए मदद करूंगा, लेकिन तुझे तू मुझे सेव करना। अब मैं अगर कैप्टनसी का कंटेनर नहीं हूं तो मैं भी वहां पे जाके अली को यही कहता कि भाई तू मुझे वहां पे सेव कर दे, या फिर जो भी हो यार, जो भी। अगर कैप्टनसी को ये Bigg Boss बार बार एक पावर दे रहे हैं कैप्टन को कि भाई तू किसी एक को नॉमिनेट कर या सेव कर, तो भाई हम अपनी डील उसके पास रखेंगे अब और उससे कुछ जुबान उससे लेंगे कि भाई तूने मुझे जबान दी है, तू भाई ये तू करेगा। तो यहाँ पे salman khan का वो कहना मुझे थोड़ा सा कुछ अलग लगा। और यहाँ पे salman khan ने कहा कि मनु और अभिनव को सबसे कम वोट से, जो अभिनव और मनु है वो वहाँ पे सबसे टॉप टू कंटेस्टेंट थे और उनको salman khan ने कहा कि सबसे कम वोट से। हालांकि बाद में ये भी कहा कि भाई ये जो है ये एक मजाक था। लेकिन यहाँ पे जो है अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसके पीछे यानी रुबीना और ये जो थी, रुबीना को ये कहा गया कि आपने कैप्टनसी टास्क में परफॉर्मेंस क्यों नहीं दी और कैप्टन बनने के लिए वहाँ पे क्यों नहीं झगड़ा, कि आपको वहाँ पे जास्मिन को कैप्टन बनाना था लेकिन खुद को कैप्टन क्यों नहीं बनना था। ये बात मुझे सही लगी भाई, अगर कैप्टनसी टास्क में कोई एफर्ट नहीं दिखाता है और उसके बाद अगर उसको डांटा जाए तो ये सही था, और रुबीना ने वहां पे एफर्ट दिखाना चाहिए था खुद को कैप्टन बनाने के लिए, बनने के लिए। अगर मैं रुबीना फैंस के नज़रिए से देखता तो भाई मैं, अगर मैं रुबीना फैन होता और मैं ये रिव्यू करता तो मैं ये बोलता कि नहीं यार उसको पता था, उसको होना ही नहीं है, उसकी फ़ैन फॉलोइंग इतनी है, और जो जास्मिन है, जास्मिन को वहाँ पर अगर की जाए तो उसके साथ उसकी डील हुई थी कि ये ये करेंगे, बाद में इसको सेव करेंगे, वो करेंगे, इस तरीके से वो वहाँ पे करते। लेकिन मैं एज ए रिव्यूअर यहाँ पर बोलना चाहता हूँ कि भाई हर किसी ने वहाँ पे खुद के लिए खेलना चाहिए, तो वहाँ पे रुबीना भी गलत थी और उसने खुद के लिए वहाँ पे खेलना चाहिए था। अब यहाँ पे जो है रुबीना को ये पूछा गया और उसके बाद मनु पंजाबी ने वहाँ पे पूछा कि रुबीना जी आप जो है आप कैप्टनसी के लिए नहीं लड़े, खुद नहीं लड़े, और मेरे कैप्टनसी होने के बाद आपने ये कहा कि तू गलत कैप्टनसी करता है या फिर तेरे तूने ये नहीं किया वो नहीं किया, आप खुद कैप्टन बन के देखो फिर आपको समझ में आएगा। इसके बाद जो salman khan है वो बड़ी अनाउंसमेंट करते हैं। भाई ये बड़ी अनाउंसमेंट क्यों की, आप सभी को एक सवाल पूछा रहा होगा, दिमाग में ख्याल आया होगा कि भाई रुबीना को ऐसे वहाँ पे कैप्टनसी क्यों बहाल की और अली गोनी के पास इतनी जो मेहनत करके इतने पिंजरे वगैरह लगा के इतना बड़ा टास्क लेके जो कैप्टनसी इन्होंने हासिल की थी, तो ये कैप्टनसी क्यों गई।
तो यहाँ पे मैं आपको जाहिर सी बात बताना चाहता हूँ कि अली गोनी अगर इस हफ्ते में कैप्टन रहते, इससे पहले वो कैप्टन हो चुके, इनको कोई आर्ग्यूमेंट नहीं करेगा, तू ये ड्यूटी कर, तू वो ड्यूटी कर, इसको कोई वहाँ पे आर्ग्यूमेंट नहीं करेगा। और rubina dilaik को अगर कैप्टन किया जाए तो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो थी वहाँ पे salman khan ने कही कि चलो इतना बड़ा टास्क करके अगर अली को वहाँ पे कैप्टनसी मिली थी तो अली की इम्यूनिटी उनके ही पास रहेगी। लेकिन लेकिन की जो बात है ये बड़ी बात है, salman khan ने कहा कि सारी ड्यूटी जो है वो रीसेट हो जाएंगी और rubina dilaik अब वापस से, अ, ड्यूटीज जो है वो बांटेंगी, कौन क-, किस तरीके का काम करेगा या rubina dilaik इनको बताएगी। और rubina dilaik जब ये ड्यूटीज बनाएगी तो भाई rubina dilaik के जो रिश्ते हैं वो हर किसी के साथ इतने अच्छे नहीं है, तो झगड़े हो जाएंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यानी कि jasmin Bhasin, जास्मिन और रुबीना का वहां पे झगड़ा लगाने के बाद रुबीना को कैप्टन बनाना, यानी कि जास्मिन और रुबीना का अगले आने वाले एपिसोड्स में, कुछ एपिसोड्स में बड़ा झगड़ा आपको देखने मिल सकता है और इसी वजह से रुबीना को वहां पे कैप्टन बनाया है। लेकिन इस पर सवाल उठाया वहां पे आर्शी खान ने, इस पर सवाल उठाया वहां पे राहुल ने और जास्मिन ने भी कि भाई ऐसे ही आप फ्री में कैसे दे सकते हो वहां पे किसी एक को कैप्टनसी, जो हमें अगर ये पता होता तो हम अली को कैप्टन बनाते ही नहीं। इस तरीके से वहां पे जो है राहुल ने अपना मुद्दा रखा और राहुल अपना पॉइंट जब रखता है तो भाई बहुत क्लियरली रखता है, फिर नहीं देखता कि भाई salman khan ने ये डिसीजन लिया है, भाई Bigg Boss ने ये डिसीजन लिया, कुछ भी नहीं भाई, अगर ये गलत है तो ये गलत ही है, ये नहीं होना चाहिए। क्योंकि मुझे भी ऐसा लगा कि भाई क्यों, अगर कोई दूसरा वहां पे कंटेस्टेंट होता और वो अगर बार बार ये बोलता कि यार मुझे नहीं होना है कैप्टन, मुझे नहीं होना है कैप्टन, तो भाई क्या उसको वहां पे ऐसे ही खैरात में कैप्टनसी दी जाती? दी जाती नहीं दी जाती, क्योंकि उसको बहुत ज़्यादा डांटा जाता, तू डेस्परेट नहीं है, lack of enthusiasm, lack of interest, इस तरह की बातें बोली जाती और वहाँ पे टास्क करने के लिए इसकी बहुत ज़्यादा बेइज्जती बेइज्जती की जाती और उसके बाद उसको टास्क करने के लिए बोला जाता। लेकिन रुबीना को सीधे कैप्टनसी दी गई और रुबीना को इम्यूनिटी नहीं दी, क्योंकि Bigg Boss को भी पता है और रुबीना को भी पता है कि भाई इम्यूनिटी की उसको ज़रूरत है नहीं, जब Nomination में आएगी तो एक नंबर के वोट्स इनको मिलने ही वाले हैं। हालांकि विनर भी वहाँ पे अगर वोट्स के हिसाब से ही हो तो बहुत अच्छा रहेगा, ये मैं आपको बताना चाहूँगा। फिर वो कोई भी हो भाई, कोई भी हो। फिलहाल जो था आज के एपिसोड में इतना ही था। आज के एपिसोड के एंड में एक एंटरटेनमेंट देखने मिलेगी जहाँ मिली, जहाँ पर राखी सावंत को वहाँ पे भूत भूत करके डराया गया। फनी था वो, बहुत ज़्यादा फनी था। और यहाँ पे रुबीना क्यों भड़की भाई? rubina dilaik वहाँ पे भड़क चुकी और अभिनव शुक्ला को वहाँ पे उनकी जो पिलो थी वो फेंक दी, उनकी चादर फेंक दी, उनको वो सोने आए तो उनको किक मार के नीचे गिराया। ये देखने में फनी था, लेकिन rubina dilaik असल में वहाँ पे गुस्सा हो गई थी। और rubina dilaik को इतना गुस्सा क्यों होना है, उसको सोना है इसलिए।
तो उन्होंने कहा कि ये जो आपकी जो एंटरटेनमेंट है या ये सारी चीज़ें, ये साढ़े आठ बजे बजे के बाद करना, ये इतने रात में, आधी रात में ये नहीं करने का, और आपको ये बोरिंग टाइटल दिया गया है, ये करने के लिए नहीं दिया है, इस तरीके की कुछ चीज़ भी उन्होंने कही। तो मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लगा कि भाई ये जो वाइफ है ये हस्बैंड पे बहुत भारी पड़ रही है और घर में भी कुछ ऐसा ही कुछ होता है क्या भाई। हम्म, चलिए ये तो भाई उनके घर की बात है, लेकिन यहाँ पर वहाँ पर अभिनव शुक्ला वहाँ पे मुझे कहीं पर भी नहीं लगा कि वो गलत थे, लेकिन हो सकता है कि rubina dilaik की जो नींद थी वो इस सारी चीज़ों की वजह से टूट गई। और नींद अगर हमारी भी टूटती है तो भाई हम उठ के एकदम से ऐसे भड़क उठते कि भाई इस वजह से मेरी नींद टूटी और ये ऐसे फालतू चीज़ें कर रहे हैं, तो शायद ये गुस्सा वहाँ पे अभिनव शुक्ला पर निकल गया है। लेकिन भाई आज के एपिसोड की बात की जाए तो इतना ही था। Bigg Boss ने बहुत अच्छी तरीके से जास्मिन Rubina में झगड़े लगाए हैं और Rubina को कैप्टन बना दिया है, क्योंकि आगे जाके और भी ज़्यादा बड़े झगड़े हो। भाई आपको कैसा लगा मेरा Review? अगर अच्छा लगा तो लाइक they, video को शेयर करें। इसके साथ ही बड़ी बड़ी न्यूज़ मैंने मेरे Instagram पर भी दी है और यहाँ पर भी दूंगा, तो अगर चाहते हैं आप देखना तो हमारे Instagram act Riders zero six को आप फॉलो कर सकते हैं, उसकी लिंक है डिस्क्रिप्शन में, तो जाइए फटाक से वहाँ पे फॉलो कीजिए, यहाँ पे सब्सक्राइब करें और देखते रहिए आपका फेवरेट चैनल act Riders. धन्यवाद।